हेलो फ्रेंट्स आप सब का स्वागत है मेरे चैनल रीट रेसिपीज में तो आज मैं आपको दिखाऊंगी प्याज और शिम्ला मिर्च की बहुत ही टेस्टी सब्जी की रेसिपी तो फ्रेंट्स कई बर क्या होता है कि हमारे घर पे कोई सब्जी अवैलेबल नहीं होती तो प्याज और शिम्ला मिर्च तो असानी से मिली जाते हैं तो प्याज और शिम्ला मिर्च तो हमारे घर पे होते ही हैं तो इनसे ही मैं आपको आज बहुत ही स्वाधिस्ट और कि यहां पर एक चमश ऑल लेती हूं सिर्फ एक चमश ऑल से हमें इसको पकाना है अच्छे से आप इसको हिला लीजिए अपने पैन में तोयल जो हमारा घरम हो चुका है अब हम इसमें प्यास डालते हैं तो प्यास को ऐसे हमें ला देंगे और इसके साथ ही हम शिम्ला मिर्च इसमें एड़ कर देंगे और लगबग प्यास और शिम्ला मिर्च को हमें एक दो मिनट तक ऐसे ही हिला हिला के पकाना है जादा नहीं पकाना तो हमें सबजी में इनका रौ फ्लेवर चाहिए इसलिए हम इनको खड़ा-खड़ा कच्चा-कच्चा ही रखेंगे थोड़ा तो आप इसलिए प्यास कि लगा और तो ऑसे में पनी कढ़ाई में दो तेबलिस्पून डाल रही हूं यहां पको इपाइल यूज कर छोमने प्यास की ब्लेंड करके पेस्ट रेडी की ती तो प्यास को पकाना इसलिए गास की फ्लेम के या हाई ही तो अब हम इसमें डाल देते हैं एक चमच अद्रक लसुन की पेस्ट और अद्रक लसुन की पेस्ट को भी अच्छे से मिक्स करेंगे और अच्छे से पकाएंगे तो गैस की आंच आप मीडियम कर दें और इनको 10 मिनट तक ऐसे ही अच्छे से पकाते रहें जो प्याज और आज ने बिल्कुल परफेक्ट कलर ले लिया है बिल्कुल ऐसा ही कलर हमें चाहिए था और इसमें से बीनी बीनी अच्छी खुश्पू भी आ रही है तो अब हम इसमें टमाटर की पेस्ट जो है वो एड़ कर देंगे और उनको भी अच्छे से ऐसे ही हिला हिला के और इसके शाथ ही हम इसमें अड़ कर देंगे अपने मसाले तो मसालों में से सबसे पहले मैं इसमें नमक आड़ कर रही हूँ नमक आप अपने टेस्ट की अगार्डिंग एड़ कर सकते हैं तो इसके साथ ही आदा चमच छालमिर्च पाॉडर जितना भी आप तीका पसंद क और यहां पे 140 स्पून गरम मसाला भी तो अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर देते हैं हल्दी हमें इनमें नहीं डालनी है हमने अपने मसालों को अच्छे से पकाना है तो ध्यान में रखें इस सबजी में हल्दी नहीं पड़ती है और हमें अपने मसालों को अच्छे से पकाना और तब तक पकाना है जब तक हमारा ये जो मसाला है वो कड़ाई ना छोड़ते तो ऐसे ही हम अपने मसाले को पकने देते हैं और हमने इसमें डालनी है मलाई फ्रेश मलाई तो उसको हम बीट कर लेते हैं पहले तो मैंने यहाँ पर दो बड़े चमच मलाई के लिए हैं और इनको अच्छे से मैं बीट कर रही हूँ एक कप में डाल के तो अगर आप चाहो तो मलाई की जगा क्रीम भी डाल सकते हो फ्रेश क्रीम तो मलाई को हम अच्छे से बीट कर लेंगे ताकि यह स्मूध बिल्कुल क्रीम की जैसे रेडी हो जाए यह देखिए बिल्कुल स्मूध रेडी होगी है तो अब हम अपना मसाला चेक कर लेते हैं तो यह देखिए हमारा मसाला भी पक चुका और इसने कड़ाई भी छोड़ द तो अगर आप ये सबजी जो है वो ग्रेवी वाली चाहते हैं तो थोड़ा मलाई वाले कप में पानी डाल दे चिए लेकिन मैंने इसको बारा ग्रेवी नहीं को भी अच्छे से मिक्स करेंगे हम तो ऐसी देखिए कितनी कम चीजों से हमारी है कितनी बड़िया सबजी बनके रेडी हुई है इसमें से खुश्बू भी बहुत ही अच्छी आ रही है तो इसको एक फ्लेवर और देने के लिए मैं यहां पे डाल रही हूं थोड़ी सी कसूर तांकी जो हमारा मसाला है वो शिमला मिर्च और प्याज में अच्छे से रच जाए तो अब हमारी यह सबजी पूरी तरह से रेडी है तो अब हम इसको सब्सक्राइब करने की तरफ चलते हैं तो आप भी ऐसे ही यह सबजी बनाएए और खाईए और अपने महमानों को घरव को सबको खिलाएए और मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताएए कि यह आपको कैसी लगी और अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक और शियर जरूर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आपका स्वागत है और मेरे चैनल को अच्छी नई नई रेसिपीज की वीडियोज देखने के लिए